दोस्तो टाइटेनिक जहाज 15 अपरेल 1912 को डूबा था, जिसे 112 साल बाद भी बहार नहीं निकला जा सका, यह जहाज जब बना था, तो हर किसी का यह कहना था कि यह जहाज कभी नहीं डूब सकता, हाला कि पानी में उतरने की कुछ समय बाद ही यह जहाज समुद्र में डूब दूस्तो टाइटेनिक जहाज के डूब जाने के बाद बेग्यानिकों ने इसे ढूनने के लिए जी जान लगा दी जिसके बाद साल 1985 में अमेरिकी नेवी ओफिसर और आर्कियोलोजिस्ट रॉबर्ट वेलर्ड ने आकरिकार टाइटेनिक को ढून निकाला इस मिसल में उन्हो जहाज आइज वर्क के टकराने से नहीं बलकि आग लगने के चलते डूबा था फिर जब जहाज का मलवा इतने सालों बात मिला तो वेज्ञानिकों ने पाया कि इसमें मौजूद कई समान आज भी वेंसा कई वेंसा ही है दोस्तो अब सवाल है कि इस जहाज को अब तक निक गरा था ऐसे में उसे अलग-अलग बाहर निकाल पाना संबब नहीं है वेज्ञानिक भी आज तक इतने हाई-टेक समरी नहीं बना पाए हैं कि वो इतने वजंदार जहाज को बाहर निकाल सकें वहीं दूसरा कारण पानी का दबाब है जिसने इस जहाज के वजन को और भी जादा बढ़ा दिया है कि उसे भाहर निकाल पाना संबब नहीं हो सकता दोस्तों ऐसा नहीं है कि वेज्ञानिकों ने इस जहाज को भाहर निकालने की कोशिश ना की हो वेज्ञानिकों ने कई वार कोशिश की लेकिन हर कोशिश नाकाम साबित हुई दोस्तों वेज्ञानि अभी flop हो गया क्योंकि helium gas वहां तक ले जाना भी असंभव है और उन values में helium gas को भरना भी असंभव है इसके अलावा भी विग गयाने को ने कई और technique भी सोची जो की सफल नहीं हो सकी और इसी बजा से tie technique को अभी तक भार नहीं निकाला जा सका है वैसे दोस्तों क्या आपको इस